इस वीडियो में solve करें question number 2 so that the following numbers are not perfect squares हमें show करना है कि यह numbers जो है perfect square नहीं है यहाँ पर ध्यान दिजेगा यहाँ बोला है show करने के लिए मतलब हम क्या करेंगे अब यहाँ पर कि हमें यहाँ पर factorize करना पड़ेगा सबको और factorize करने के बाद यह देखना पड़ेगा कि इनके जो factors हैं वो pair में आ रहे हैं या नहीं यह पर नहीं यहाँ पर सो करना है कि नाट इसका मतलब कि इनके जो factors होंगे वो pair में कभी आएंगे ही नहीं इसका मतलब चले पहले से start करते हैं और इसके निकालते हैं सारे prime factors तो हम यहाँ पर पहले करेंगे तो यहाँ आएगा 21 9 3 12 2 13 14 7 क्या हो जाएगा 21 मिन्स थरी से केंसे राट हो जाएगा बिल्कुल 3 3 9 3 3 अब 27 नहीं जापाएगा तो 3 0 जा करेंगे और 0 बढ़ा देंगे मतलब 27 करेंगा तो 3 9 जा 27 मिन्स आगया 3109 अब यहाँ पर देखेंगे कि यह कितने से जाएगा तो यह तो मतलब देखिए आप 3 से नहीं जा पाएगा क्योंकि 3 और 1 के जोड़ेंगे तो 4 आएगा 4 और 9 13 हो जाएगा थार्टीन से नहीं कड़ता है इसलिए से त्री से निकटेगा और याँ से निकटेगा तो फानल यहां यहां पर आपन नहीं है वैसे मतलब कि यह किस से कटेगा दिखे जब भी आप 11 तक चेक कर लें और तक चले कि यह नहीं कट रहा है तो 13 से 17 से और 19 अब चेक करना पड़ता है ज़िए अब चेक करेंगे 13 से 17 से 19 से और जुतने भी 8 नंबर्स है वसे चेक करते जाएंगे तो 30 तक चेक करेगा 29 को ले करके 23 से करिएगा 23 फिर 29 तो आपको पता लेगा कि ये भी मतलब उसे डिवाइट नहीं हो पाएगा तो कैसे पता करोगा कि ये मतलब प्राइम नमबर है या नहीं है मतलब हो सकता है कि ये प्राइम नमबर हो यदि ये प्राइम नमबर होगा तो खुद से कटेगा या 1 से कटेगा तो हम इसे कैसे कटाएंगे तो हमें पता करने के लिए कि ये प्राइम नुमर है की नहीं देखे एक तरीका है एक तरीका ये है कि हम तुरंद क्या करिए कि इस नंबर में 6 से डिवाइड कर दीजिए ठीक है और यदि इसका रिमेंडर 1 आता है ठीक है या फिर 5 आता है समझ जाएए तो समझ जाएए बिल्कुल ही कि ये क्या है एक प्राइम नुमर है चले डिवाइड करते हैं तो 6 5 जा क्या होगा 30 होगा और यहाँ पर आजाएगा 1 और यह 0 जाएगा 5 जाए 6 फेसे जाएगा यहाँ पर किना बचेगा 4 बचेगा और यह हो जाएगा 949 अब हो जाएगा 6 8 जा 48 6 8 जा क्या होता है 48 होता है देखें यहाँ पर रिमेंडर क्या आगए 1 जब भी रिमेंडर 6 जिवाइड करने पर यह दि 1 आता है किसी भी नंबर में या फिर 5 आता है तो हम कहेंगे कि वह नंबर क्या है प्राइम नंबर है तो इसका मतलब कि यह जो नंबर है यह खूद से कटेगा मतलब 3109 से ले जाएगे अब यहाँ पर जाएगा 1 क्लियर इसका मतलब कि हम यहाँ पर देख पर हैं तो यहाँ पर लिख लेगे कि शो करना था ना में कि नमबर्स जो है पर्फिक स्व नहीं है तो क्लिरली दिए स्थेक्टर्स दिए अर नाट इन पेर्स नाट इन पेर्स नाट इन पेर्स नाट इन पर्फेक्ट स्क्वेर राइट तो हमने यहाँ पर आप सो कर लिया बिल्कुल यह तो आप चलते हैं सेकेंड पर ओके ओके नाओ सेकेंड सेकेंड आपका 404058 पहले हम करेंगे इसका फ्रटराजिशन दिखेंगे यहाँ पर 8 है इसमेंट स्प्रेस पर तर टू से कर जाएगा यहाँ यहाँ पर यहाँ पर जो आया है 2029 अब इसको भी ऐदी कटाएंगे आप कीसी भी नंबर से तो नहीं कटेगा प्राइम नमबर से यह भी एक प्राइम नमबर है कैसे पता चलेगा यह प्राइम नमबर है तू से बसे सबसे करते करते हैं कि इसको डिवाइड करिए 6 से जब आप 6 से डिवाइड करेंगे तो यदि रिमेंडर 1 आता है या 5 आता है तो समझेए कि यह प्राइम निंबर है मतलब यह खूद से कटेगा तो 6 से ले जाएंगा इसका मतलब कि हम ली सकते हैं आपर इसका मतलब कि हम ली सकते हैं आपर is so we can write like this 4058 is equal to 2 into 2029 into 1 to here of factors are not in pairs factors of 4058 are not in pairs not in pairs therefore therefore 4058 अप लिख लेंगे इसके आगे 458 is not a not a perfect square not a perfect square that's it second answer यह हो गया अब चलते हैं third करते हैं जब भी आपको यह note करना हो तो आप जो है pause करकी video note कर सकते हैं ओके third one third आपका है 22453 यहां भी क्या करना पड़ेगा तो अब यहां देखेंगे कि किसे जाएगा पहले तो टू-टू हो जाएगा फोर फोर इसको पहले चेक कर लेते हैं कि यह 3 से कड़ेगा कि होगा है 2 2, 4 हो गया फोर 4, 8 होगया 8 5, 13 होंगया फोरуск, 316 होगया also नेख़एगा तो इसको चेक करेंगे आप इसको चेक करते हैं तो पाज चलेगा कि यह खुद प्राइम नंबर है तो हम इसको डिवाइड कर लेते हैं 6 से पहले हम 6 से डिवाइड करते हैं देखते हैं इसमें कि रिमेंडर क्या आ रहा है तो 6 3 जा किया हो जाएगा 18 हो जाएगा आपका रिमेंडर बचेगा 4, 4 उतार लेंगे हैं आपके 6, 7 जा किया होता है 42 होता है 2 बचेगा और यह 5 हो जाएगा 25 हो जाएगा 6, 4 जा 24 होता है 1 बचेगा 3 उतारेंगे तो 6, 2 जा किया होता है 12 होता है देखे 1 रिमेंडर फिर से आ गया तो जब भी आपकिसी नंबर को 6 से डिवाइड करते हैं और रिमेंडर 1 आता है या 5 आता ह समझ जाएए कि वो नंबर क्या है इसका मतलब कि यह खूद से कटेगा means 22453 से डिवाइड करेंगे तब वन आएगा इसका मतलब सोचिए इसका मतलब कि हम जो है डिर्क्ली बोच सकते हैं कि किलरली या फिर हम यहां पर लेख सकते हैं यहां पर लेख सकते हैं कि और कि आए सिह कि अ reiterate इस अरवे प्रयम नह्त स्वाच ठाव्त और कि विवद्वेग यह तशवक्टिपार पर सकते हैं Pow हाइए मतलब कि कोई भी प्राइम नंबर जो है पर्फक्ट स्क्वेर नहीं होता तो हम यहां दिखा दिया ठीक है मतलब कि यहां पर आपको दिखाना पड़ेगा कि मतलब यह प्राइम नंबर नहीं है और आप यह चेक कर लिए कि मतलब यह प्राइम नंबर है क्योंकि यहां पर हमने यहां पर जब किया सिक्से से डिवाइड तो अरिबंडा रान है यही एक तरीका है चेक करने का कि कोई नंबर जो है प्राइन नंबर होता है या नहीं तो चलिए यह हमने सो कर लिया अब इसको हम एरेज कर लेते हैं कि आपने कि आपके नंबर दिया वैं सेवें यहां पर लग रहा है कि यहां पर लग रहा है बिल्कुल सीधा लग रहा है कि यह जो है टू से कट जाएगा क्योंकि यहां पर इंड में क्या है तो है तो टू थिज़ जो है नूमबर 11 से फिर कर जाएगा अच्छा 11 से निगड़ेगा ये 13 से घड़ेगा ठीक तो आप चेक करेंगे तब परचे लेगा कि पर 13 से करणेगा ठीक है चेक करते रहना पड़ेगा आपको कम से कम 30 के नीचे के जितने भी प्राइम नंबर से सबसे चेक करना चाहिए 13 से डिबाइड करेंगे तो क्या मिलेगा यहाँ पर आएगा 28597 अब यह जो नंबर आया यह एक प्राइम नंबर है ठीक है मतलब कैसे पते लेगा कि यह प्राइम नंबर है हम डिबाइड करेंगे किस से 6 से और यदि रिबंडर आता है 1 या फिर 5 समझ जाएंगे कि यह क्या है प्राइम नंबर है मतलब कि यह खुद से डिबाइड होगा के वल तो हम यह अपले जाएंगे 4 टाइमस 24 45 हो गया 7 टाइमस लेजाएंगे 42 हो जाएगा यहां जाएगा 3 और 9 करीवर यहां आएगा 6 पले जाएगे 6 जाए 36 होता है अब यहां जाएगा 3 और यह 9 हो गया था 7 हो जाएगा और 6 जाएगा 36 दिखेंगे रिमेंडर 1 आ रहे है यहां पि जब भी किसी नमबर को डवाइड करने पर रिमेंडर 1 आता है तो समझ जाएगे कि that number can't be मतब that number is a perfect sorry is a prime number हम सब में तो ही बोल लें आ रहे है न ओके this is a prime number यहां पर हम डवाइड करेंगे 28597 से तो यहां पर 1 आएगा ठीक है आप मतब चेक करते रहा जाओगी आपको पता नहीं चलेगा कि यह किस से कटेगा ठीक है क्योंकि बहुत बड़ा नमबर है यहां तक चेक करेंगे नहीं इसलिए हम 6 से डिवाइड करेंगे कि कहीं यह prime number तो नहीं है तो हमेसा प्राइम नमबर के केस में ऐसा होता है कि 6 से डिवाइड करने पर यह दी रिमेंटर 1 आता है तो दाट नमबर मस्ट भी अ प्राइम नमबर ओके तो हम यहां समझ गए तो सिंस लिख सकते हम यहां पर कि 7 4 3 5 2 2 इसकल टू लिख सकते हैं 2 इंटू 13 इंटू इसमच मिन्स 2 8 5 1 9 7 तो अभी हां पर देख पा रहे हम कि क्लिरली क्लिरली इसक्टर्स आफ 7 4 3 5 2 2 आर नाट इंपेर्स आर नाट इंपेर्स देर्फोर देर्फोर 7 4 3 5 2 2 आर नाट पर फ्रिक्ट इसक्ट इसक्र आट विख दन इस थैंक यू सो बच पर वाचिंग लाइक कर देज़िए गा तो सुक्सर जरू कर ये गा और झांक्स वर वोचिंग अगीं बाइ